हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। आपको इस चैनल में डेली दो क्लासेस मिलती हैं, जिसमें कि मॉर्निंग के क्लास में हम लोग कवर कर रहे हैं BPSC 4.03 और UPPGT के SOCIOLOGY के सिलेबस को, और रात के आठ बजे हम लोग कवर कर रहे हैं JHARKHAND LADY SUPERVISOR और झारखंड सीडीपीओ के सिलेबस को। तो JHARKHAND LADY SUPERVISOR का जो एग्ज़ाम है वो नज़दीकी है, आपका एट सितंबर के बाद आपको कभी भी आपका डेट देखने को मिल जाएगा। तो वैसे स्टूडेंट्स जो अभी भी Paid Group से नहीं जुड़ पाए हैं, उनको कुछ प्रॉब्लम है, तो जिसके लिए अभी जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर मैंने प्राइस में बहुत बड़े डिस्काउंट मैं कर दी हूँ। अब आपको नोट्स जो है वो ओनली 999 में कंप्लीट नोट्स मिल जाएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम का लिंक भी मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कर दूँगी, जहाँ पे आप डेली SOCIOLOGY के टेस्ट को अटेंड कर सकते हैं। और आपका जो मॉर्निंग का क्लास है, इसमें हम लोग आज का जो टॉपिक है वो है प्रमुख सामाजिक संस्थाएं। और दोपहर के तीन बजे क्लास को भी आप लोग ज़रूर अटेंड कीजिएगा, उसमें हम लोग हंड्रेड क्वेश्चंस का practice set करेंगे और आज प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव को अपलोड किया जाएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो वैसे स्टूडेंट्स जो BPSC 4.0 और बिहार स्टेट के सेकंड फेज की तैयारी कर रहे हैं वो इस चैनल के माध्यम से ज़रूर जुड़ें। और अगर आप सिस्टमेटिक वे से तैयारी करना चाहते हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट नोट्स को पढ़ना चाहते हैं, तो जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ आप उसमें कॉन्टैक्ट करके नोट्स को परचेस कर सकते हैं और टेलीग्राम में टेस्ट भी आप दे सकते हैं। तो देखिए, प्रमुख सामाजिक संस्थाएं संस्थाएं क्या क्या होती हैं उसको हम लोग देखेंगे। तो इसके अंतर्गत आपका परिवार, विवाह, शिक्षा, संस्कृति, ये सभी आते हैं और एक एक करके सारे टॉपिक को हम लोग कवर करते हैं और कैसे क्वेश्चंस जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं उस टॉपिक से रिलेटेड, उसको भी देखेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा है वो है परिवार। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मार्गन ने उद्विकास क्रमानुसार परिवार के कितने प्रकारों का उल्लेख किया है। तो मार्गन महोदय ने कितने प्रकार परिवार के प्रकारों का बात की है, तो वे पांच प्रकार के परिवारों के संदर्भ में बात करते हैं। तो परिवार की उत्पत्ति का उद्विकासीय सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया था, तो मार्गन महोदय ने दिया था। और इस संबंध में उन्होंने कहा था कि समाज की आरंभिक अवस्था में परिवार एवं विवाह नाम की पहले कोई संस्था नहीं थी। पहले आरंभिक काल में क्या था कि सिर्फ ये एक सेक्स कम्युनिज्म था और विवाह एवं परिवार का जो विकास है यह इसके बाद के जो युग हुए हैं उसमें हुए हैं। मार्गन ने अपने विचारों में ये भी पुष्टि की कि नियमित त्योहारों के अवसर पर स्वेच्छाचार यानी एक्सचेंज ऑफ वाइफ, पत्नी विनिमय भी था, अतिथि सत्कार के रूप में पत्नी भेंट भी था। तो ये सब प्रथा उस समय प्रचलन में थी, ये सब चीज़ देखने को मिले हैं। साथ ही साथ मार्गन महोदय ने यह भी कहा है कि आरंभिक अवस्था में बहन पत्नी थी, मतलब कोई सिस्टम ही नहीं था कि कोई कि किससे विवाह करना है किससे नहीं करना है, तो उसमें क्या बोले जा रहा है कि बहन भी पत्नी थी। उसलिए मार्गन ने परिवार के उद्विकास के पांच स्तरों का वर्णन किया। उन्होंने जब अध्ययन किया तो अध्ययन करने के फलस्वरूप उन्होंने पांच प्रकार के परिवारों के बारे में बात की। वे परिवार कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहला था समरक्त परिवार। इसमें मतलब जैसे बहन है तो उससे भी विवाह हो जा रहा है। फिर समूह, फिर सेकंड था समूह विवाह परिवार, जिसको कि पेनालुअल फैमिली बोला जा रहा है। इसमें क्या होता था कि कोई एक जो समुदाय के लोग हैं उसमें एक स्त्री का वो सारे समुदाय के साथ विवाह हो जा रहा है कि या फिर सारे समुदाय के लोगों का सारे एक पुरुषों के मतलब विवाह हो जा रहा है, मतलब इस ग्रुप में वो शादी जो हो जाता। फिर है सिम सिंडेशियन विवाह आता है। सिंडेशियन विवाह में क्या होता है कि जो महिलाएं थी, जो परिवार के सदस्य थे, उनका मतलब ऐसा नहीं था कि जो होता है ना कि परिवार में अब पति पत्नी एक दूसरे को छोड़ नहीं सकते हैं, तो उनकी अपनी आवश्यकताएं जब तक पूर्ति की थी तब तक वो लोग साथ में रहते थे। जब देखते थे कि नहीं आवश्यकता की पूर्ति नहीं है तो वो किसी दूसरे के साथ भी रह सकते थे, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो। फिर क्या आता है, पितृसत्तात्मक परिवार आता है। पितृसत्तात्मक परिवार में क्या होता है, पुरुष प्रधान होते हैं, पुरुष का वहाँ पे वो पूरे परिवार का देखरेख करता है। और फिर बाद में जो परिवार आता है, जो अभी हमारे वर्तमान समय में चल रहा है, वो है एक विवाहित परिवार, जिसको कि मोनोगेमियन परिवार भी बोला जाता है। तो अन्य अगर इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की तरफ देखें तो जो इतिहासकार है लॉरेंस स्टोन, इन्होंने परिवार के विकास का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का भी विश्लेषण किया है। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि परिवार तीन चरणों से होकर गुजरता है। वे तीन चरण तीन चरणों से होकर गुजर रहा है, ये बात कौन बता रहे हैं? तो लॉरेंस स्टोन बता रहे हैं। पहला चरण के बारे में उन्होंने बात की कि ये खुला वंशावली परिवार होता है। दूसरा चरण के बारे में बात की कि ये प्रतिबंधित पितृसत्तात्मक परिवार होता है। थर्ड उन्होंने बात की कि बंद घरेलू मूल परिवार के संदर्भ में इन्होंने बात की। साथ ही साथ गिडिंग्स महोदय ने बंद घरेलू मूल परिवार की मुख्य विशेषताओं को भावात्मक और व्यक्तिवाद कहा है, ऐसा भी उन्होंने इसके संदर्भ में बात की है। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि मार्गन ने परिवार के उद्विकास के जो चरण बताए हैं वो अवरोही क्रम में आपको सम, सजाने के लिए बोला जा रहा है। ये क्वेश्चन जो है ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेगा कि बोल देगा कि पांच परिवार आपको लिख देगा और आगे पीछे करके दिया हुआ रहेगा, आपको सही ढंग से सजा कर लिखना होगा। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, सबसे पहले देखिए, सबसे पहले हो जाएगा समरक्त परिवार, उसके बाद पुनालुवन परिवार, उसके बाद सिंडेशियन परिवार, फिर पितृसत्तात्मक परिवार और उसके बाद एक विवाही परिवार। ठीक है, ऐसे याद रखिएगा, समरक्त, पुनालुअल, सिंडेशियन, पितृसत्तात्मक और एक विवाही। एक विवाही एकदम लास्ट में, उसके पहले पितृसत्तात्मक आएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिवार के मूल्यांकन में मुख्य रूप से किस उपागम का प्रयोग किया जाता है। परिवार का जो मूल्यांकन किया जाता है तो उसमें प्रकार्यवादी दृष्टिकोण को, संरचनावादी दृष्टिकोण को और अंतःक्रियावादी दृष्टिकोण, इन तीनों का ही यूज किया जाता है परिवार के अध्ययन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आणविक परिवार तथा गृहस्थ परिवार का विभाजन कैसे किया। अब मान लीजिए कि आप लोग ग्रेजुएशन में SOCIOLOGY पढ़े हैं, पीजीटी की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, आप लोग बोलिएगा ग्रेजुएशन में तो हम लोग पढ़े थे, एक परिवार क्या है, इजी टॉपिक है, कोई बात नहीं है, लेकिन इसके अंतर्गत भी जो कितने थिंकर्स हैं और कौन से थिंकर्स क्या बोले हैं, इसका कंप्लीट आपको नोट्स लेने पढ़ने के लिए, मतलब सबको जानकारी आपको हासिल करने के लिए नोट्स पढ़ना पड़ेगा। नहीं नोट्स पढ़िएगा तो फिर आपको चीज़ें याद नहीं रहेंगी। और मैं जो नोट्स बनाई हूँ मैं वैसा ही बनाई हूँ ताकि आपको बुकिज़ लैंग्वेज ना लगे, चीज़ों को पढ़ने के बाद आप उसको तुरंत याद कर दिए। वहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा उद्विकासीय मार्गन महोदय, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आणविक परिवार तथा गृहस्थ परिवार का विभाजन किसने किया है, तो ये अलग थिंकर हो जाएंगे जिम्मरमैन। कौन हो जाएंगे? जिम्मरमैन। और कहाँ पे की थी, तो इनकी जो पुस्तक थी फैमिली एंड सिविलाइजेशन, इसमें उन्होंने पाश्चात्य परिवारों को ध्यान में रखकर तीन प्रकार के परिवारों की चर्चा की थी। क्या क्या तीन प्रकार थे? पहला था न्यायसीता परिवार, सेकंड था अति लघु या आणविक परिवार, ठीक है, और तीसरा था गृहस्थ या घरेलू परिवार। तो अगर अनइम्पॉर्टेंट फैक्ट्स की तरफ बात करें तो मर्डक ने परिवार के दो भागों में विभाजित किया था, स्वतंत्र मूल परिवार। मर्डक फिर देखिए कितना भागों की बात करें, इधर हम लोग पढ़े जिम्मरमैन का आणविक और गृहस्थ, ठीक है, आ, वो तीन प्रकार का किए हैं। पहला किए हैं न्यायसीता, फिर आणविक और गृहस्थ, यानी कि जिम्मरमैन तीन प्रकार के, और मर, फिर मर्डक महोदय कितने प्रकार के कर रहे हैं, दो प्रकार के, एक स्वतंत्र मूल परिवार और मिश्रित मूल परिवार। तो ये चीज़ों को याद रखोगे, जिम्मरमैन तीन प्रकार के और मर्डक दो दो प्रकार के किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुवादी परिवार की अवधारणा किसने दी है? आणविक परिवार या अनुवादी बोले तो वो कौन हो जाएंगे? जिम्मरमैन हो जाएंगे। नेक्स्ट है कि विवाह के बाद व्यक्ति स्वयं निम्नलिखित में से किस प्रकार की रचना करता है? तो विवाह के बाद अगर व्यक्ति कर रहा है तो वो प्रजनन मूलक परिवार कहलाएगा। नाभिकीय मूल या जो परिवार मूल की अवधारणा सर्वप्रथम मर्डक महोदय ने 1949 में दिया था। परिवार को वर्णन ने दो भागों में, वर्णन महोदय भी दो प्रकार से बांटते हैं, कौन कौन सा? प्रभाव या अनुकूलन परिवार। आप लोग ये आज काम, काम कीजिएगा कि मैं परिवार के जितने थिंकर्स के बारे में आपको बता रही हूँ, किसने क्या बोला है, किसने कितने प्रकार का किया है, मैं आप लोग को होमवर्क दे रही हूँ कि आप लोग एक कमेंट में मुझे पूरा परिवार का मैसेज करके दीजिए कि जिम्मरमैन ने कितने प्रकार के परिवार बताए हैं, क्या-क्या बताए हैं, मार्गन ने कितने प्रकार के बताए हैं और क्या-क्या बताए हैं। मुझे एक कमेंट में लिखकर मुझे कमेंट कीजिए।
तो वर्नर महोदय ने दो प्रकार के भागों में बांटा है। पहला है प्रभाव या अनुकूलन परिवार एवं प्रजनन परिवार। दोनों के बीच अंतर को स्पष्ट करते हुए गिडिंग्स महोदय बताते हैं कि प्रभाव प्रभव परिवार वो परिवार होता है जिसमें व्यक्ति जन्म लेता है। तो बच्चों के लिए उसके माता पिता का जो परिवार होता है वो प्रभव परिवार कहलाएगा। तो ऐसा भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि जो बच्चे होते हैं उनके माता पिता का जो परिवार के साथ जो वो रहते हैं उसको कौन सा परिवार बोला जाता है, तो प्रभव परिवार बोला जाता है। ऐसा किसने कहा है, तो ऐसा गिडिंग्स महोदय ने कहा है। अब फिर बोल रहा है कि जिस परिवार को युवक और युवतियां विवाह कर स्थापित करते हैं, ठीक है, एक लड़के एक लड़की के साथ विवाह हो रहा है, उसके बाद जो परिवार स्थापित हो रहा है उसको प्रजनन परिवार बोला जा रहा है। और जो डिफरेंस है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि प्रभव परिवार क्या है और प्रजनन परिवार क्या है। पर यदि किसी दंपति की कोई संतान नहीं होती तो वैसे मूल परिवार में प्रभव परिवार का जो स्वरूप है वो पहलू गौण होता है और दोनों या दो से अधिक एक ही लीजिए जो माता मतलब जो स्त्री और पुरुष है उनका कोई बच्चा नहीं हुआ है तो उनकी अगर मृत्यु हो जाती है तो वो जो परिवार होता है प्रभव परिवार वो स्वतः ही क्या होता है, समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो हमें चीज़ को ध्यान में रखना होगा कि परिवार प्रभव परिवार एवं प्रजनन परिवार दोनों को कहा जा सकता है, क्योंकि वर्गीकरण का जो आधार है वो व्यक्ति विशेष का संदर्भ है। ठीक है, कि अगर जो स्त्री पुरुष का शादी हो रहा है उसके बाद जो परिवार का गठन कर रहा है वो प्रजनन परिवार हो जा रहा है, और जो माता पिता हैं उनके पास जो बच्चे रह रहे जो बच्चे रह रहे वो प्रभव परिवार कहलाएगा। तो माता पिता के लिए उनका परिवार प्रजनन परिवार हो गया और बच्चे के लिए उनका जो परिवार हो गया वो क्या हो गया, प्रभव परिवार। बस इतना ही डिफ्रेंशिएट है, ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है कि अनुकूलन परिवार और प्रजनन परिवार में विभेद किसने किया है, तो वार्नर महोदय ने। नेक्स्ट है कि वेस्टरमार्क के मतानुसार परिवार का प्रारंभिक स्वरूप कैसा था, तो परिवार का जो प्रारंभिक स्वरूप कैसी बात की गई कि पितृसत्तात्मक था। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है कि कैसा स्वरूप था। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेस्टरमार्क के अनुसार मनुष्य के आरंभ में डैश किस्म की विवाह प्रथा को अपनाया जाता था, तो कैसा, तो एक पत्नीवाद अपनाया जाता था। नेक्स्ट है परिवार शब्द का प्रयोग अनेक अर्थों में किया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नहीं है, किसको हम नहीं कह सकते कि वो परिवार है, तो किसको किसको कह सकते हैं उसको देख लेते हैं। तो रक्त अथवा विवाह द्वारा संबंधित जो नातेदारी समूह होता है उसको हम परिवार कहते हैं। सामान्य पूर्वजों वाला, हमारे जो पूर्वज है वो सामान्य होंगे तो वो भी परिवार होगा। अपने बच्चों के साथ जो व्यक्ति रहते हैं वो भी परिवार होगा। लेकिन एक आवास में रहने वाले व्यक्तियों का जो समूह होता है उसको हम परिवार नहीं कह सकते। अभी मान लीजिए जैसे शहरों में हो गया कि क्या होता है कि बड़े-बड़े मल्टीप्लेक्स बन जाते हैं, बड़े-बड़े बिल्डिंग बन जाते हैं, उसमें बहुत सारे परिवार, तो क्या सबको आप परिवार कहिएगा? सब तो अलग-अलग आते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछा जा रहा है कि परिवार के अध्ययन के लिए स्थान, कार्य और लोक का सूत्र किसने दिया है? तो देखिए फिर एक और थिंकर आगे, परिवार के अध्ययन के लिए कौन स्थान, कार्य और लोक का सूत्र दिया है? फ्रेडरिक ली प्ले। किसने दिया? फ्रेडरिक ली प्ले। क्या बोलते हैं कि परिवार का मौलिक प्रकार उसके सदस्यों का जीविका निर्वाह के लिए साधन प्राप्त करना है। परिवार का ही है कि जो उसके सदस्य होते हैं उनके जैसे उनका जीवन निर्वाह हो तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ें की आवश्यकता है वो सब चीज़ को वो प्राप्त करते हैं। नतीजन परिवार जीविका निर्वाह के लिए विधि का निर्धारण करता है। पर्यावरण द्वारा कार्य का निर्धारण होता है जिसमें पारिवारिक जीवन होता है। इस प्रकार जो लिपले महोदय थे वे क्या बोले कि स्थान, कार्य और लोग, लोग से मतलब परिवार का सूत्र उन्होंने उनके द्वारा दिया गया। नेक्स्ट है कि किसने कहा है कि परिवार धीरे धीरे समाप्ति की ओर जा रहा है? तो गुडे महोदय ने कहा है। कहाँ पे किया है? तो वो क्या बोला जा रहा है कि the coming world of transformation के लेखक फर्डिनांड लुंडबर्ग लिखते हैं कि परिवार लगभग समाप्ति की ओर जा रहा है। मनोविश्लेषक जो विलियम वुल्फ थे उन्होंने भी लिखा था कि प्रथम या एक दो वर्ष तक बच्चे के पालन पोषण के अतिरिक्त परिवार मर चुका है। और इसी संदर्भ में विलियम जे गुडे ने भी लिखा है कि पाश्चात्य समाजों में पारिवारिक आदर्श प्रतिमानों में गिरावट का अनुभव किया गया है और परिवार के समाप्त होने का संदेह भी देखा गया है, क्योंकि वहाँ पे क्या हो रहा है, न्यूक्लियर फैमिली ज़्यादा पनप रही है। नेक्स्ट है कि पश्चिमी समाज में संयुक्त परिवार के विघटन का प्रमुख कारण क्या है? तो औद्योगिकरण हो जाएगा। नेक्स्ट है सममित परिवार की अवधारणा किसने प्रतिपादित की है? तो यंग और विलमाट ने। सममित परिवार किसने दी है? तो यंग और विलमाट ने दी है। नेक्स्ट है लिल्टन द्वारा बताए गए परिवार के प्रकारों में सम्मिलित है। लिल्टन ने कौन-कौन से परिवार के बारे में बात की है? तो समरक्त परिवार और ग्रामीण परिवार के बात की है। सो हाँ, ग्रामीण परिवार के समरक्त एवं विवाह संबंधी परिवार के संदर्भ में इन्होंने बात की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दक्षिण भारत में पित्त वंशागत संयुक्त परिवार जो कुर्ग्स में पाए जाते थे उनको क्या बोला जाता था? उनको ओक्का बोला जाता था। और इसका अध्ययन किनके द्वारा किया गया है? तो एम एन श्रीनिवास जी के द्वारा। उन्होंने अपने पुस्तक religion and society among the Coorgs of South India में इस बात की चर्चा की है और इसके आधार पर उन्होंने बताया है कि जो दक्षिण भारत का पित्त वंशागत संयुक्त परिवार है जो कुर्ग्स में पाए जाते हैं उसको क्या बोला जाता है? ओक्का बोला जाता है। और ये एक प्रकार की मजबूत संस्था भी होती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि परिवार का सर्वाधिक आवश्यक सामाजिक कार्य क्या है? परिवार का क्या इंपॉर्टेंट कार्य है? तो वो है संतानोत्पत्ति और संतान का पालन पोषण करना। ये किस में बोला गया है? तो जो किंग्सले डेविस महोदय थे उनकी जो पुस्तक थी ह्यूमन सोसाइटी और डब्ल्यू जे मोर की पुस्तक का नाम क्या था? The family. इसमें उन्होंने परिवार के सामाजिक कार्यों का उल्लेख किया है और उल्लेख करके उन्होंने बताया कि प्रजनन कार्य अर्थात संतानोत्पत्ति और उनका पालन पोषण करना, परिवार के सदस्यों का देख रेख करना, उनका देखभाल करना, उनको सामाजिक स्थिति प्रदान करना, बच्चों का समाजीकरण करना और उनके साथ ही साथ सामाजिक उनका नियंत्रण भी करना और आर्थिक कार्य करना, ये सब क्या है? परिवार के आपके कार्य हैं, इंपॉर्टेंट उनके सामाजिक कार्य हैं। यहाँ पे देखिए कथन और कारण दिया गया है। कथन क्या बोल रहे हैं कि ऐसा विश्वास किया जाता है कि संस्था निर्माण का चक्र परिवार ने प्रारंभ किया है। कारण यह है कि आधुनिक परिवार जो होता है वह संस्था विहीन होती है। तो आधुनिक परिवार क्या संस्था विहीन है? ऐसा तो नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि कथन तो ए सही है, लेकिन कारण जो है ये इसका सही नहीं है। यहाँ पे देखिए बोला गया है कि जैसे पुनर्मिलन परिवार के बारे में कौन बात की है, तो मार्गन महोदय। पूर्वाभिमुखी परिवार वर्नर, अति लघु परिवार जिमरमैन, दाम्पतिक और समरक्त परिवार रॉल्फ लिंटन। तो समझ रहे हैं कि परिवार के अंतर्गत अभी तक आप लोग कितने सारे थिंकर्स का नेम सुन लिए, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पूछ रहा है कि एकांतीय नाभिकीय परिवार की अवधारणा किसने की दी है? तो एकांतीय नाभिकीय परिवार की अवधारणा टालकट पार्सन्स जी ने दी है। किसने कहा है कि परिवार एक सार्वभौमिक संस्था है? तो जीबी मर्डक ने कहा है। जीपी मर्डक ने कहा क्या है? तो उन्होंने उनकी जो पुस्तक थी सोशल स्ट्रक्चर, इसमें कम से कम 250 समाजों का वे अध्ययन किए थे और अध्ययन करने के फलस्वरूप वे बोले थे कि परिवार जो एक सार्वभौमिक मतलब सभी जगह पाए जाने वाले संस्था है, प्रत्येक समाज का अपना कोई ना कोई परिवार होता है और इसमें उनके जो कार्य है, महत्वपूर्ण कार्य है, उनका संपादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके द्वारा पुरुष की एकाधिकार की भावना और ईर्ष्या को परिवार की उत्पत्ति का प्रमुख कारण बताया गया है? तो वेस्टरमार्क ने उनकी जो पुस्तक है हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज, इसमें उन्होंने पुरुष के एकाधिकार की भावना और ईर्ष्या को परिवार की उत्पत्ति का प्रमुख कारण बताया है। इस प्रयोजन हेतु पुरुष ने महिलाओं पर एकाधिकार जो अधिकार है वो स्थापित करने का उन्होंने सोचा। यह प्रथा तब तक चली जब तक कि दो रिवाजों ने परिवार रूपी संस्थाओं की स्थापना नहीं की। वेस्टरमार्क जो थे वो बेफाल्ट के अनुसार बताते हैं कि संस्कृतिकरण जब परिवार रूपी संस्था को अस्तित्व में आए तो पहले मातृसत्तात्मक थी, मातृतंत्र था, लेकिन जो पुरुष थे वो अपना स्वार्थ की पूर्ति के लिए कि उनका समाज में वर्चस्व रहेगा, उनका परिवार में वर्चस्व रहेगा, तो फिर धीरे धीरे जो परिवार का स्वरूप है वो पितृसत्तात्मक बनता चला गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिवार की उत्पत्ति का पितृसत्तात्मक सिद्धांत किसने दिया है? तो सर हेनरी मैन ने दिया है। किसने दिया है? सर हेनरी मैन ने। नेक्स्ट है मध्य युग में परिवार निष्पादित करता था, तो क्या यह निष्पादित करता था? शैक्षणिक कार्य, आर्थिक कार्य और धार्मिक कार्य, ये तीनों को ही देखने को मिलता था। आपका परिवार जो टॉपिक है वो फिनिश होता है। नेक्स्ट जो है सामाजिक प्रमुख सामाजिक संस्थाओं में विवाह होगा, उससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि निम्नांकित भारतीय समाजशास्त्रियों में किसने विवाह और परिवार का सघन अध्ययन किया है? तो विवाह और परिवार का सघन अध्ययन के एम कपाड़िया ने किया है। उनकी पुस्तक का नाम क्या है? Marriage and family in India.
नेक्स्ट है कि ऐसी कौन सी सामाजिक संस्था है जो यौन संबंधों को नियमितता एवं वैधता प्रदान करते हुए उनसे उत्पन्न समाजों को समाज में उचित स्थान दिलाता है? तो जो विवाह ही है वो हमारी ऐसी संस्था है जो कि इनको क्या करती है, अधिकार प्रदान करती है। नेक्स्ट है कि अढ़ाई सौ समाजों का अध्ययन किसने किया था? तो मर्डक महोदय ने किया था। मर्डक महोदय जब अढ़ाई सौ समाजों का अध्ययन करते हैं तो इसके आधार पर विवाह के तीन उद्देश्य को वे लिखते हैं। कौन कौन से? यौन संतुष्टि, आर्थिक सहयोग और संतानों का समाजीकरण एवं पालन पोषण। नेक्स्ट है कि किसी समाज में विवाह का स्वरूप अंततः निश्चित होता है। कैसे निश्चित होता है? जो जनसंख्या में लिंगों के अनुपात के द्वारा निश्चित होता है। भारत में अगर दो बात की जाए तो 2011 का जब जनगणना हुआ था तो उसमें भारत का लिंगानुपात था एक हज़ार पुरुषों में 943 महिलाएं थीं। सबसे ज़्यादा था केरल में एक हज़ार पुरुषों में एक हज़ार एट मतलब वन थाउजेंड एटी फोर आपकी महिलाएं थीं और सबसे कम न्यूनतम था 879 महिलाएं हरियाणा में। उत्तर प्रदेश में 912, ठीक है। आप लोग झारखंड का और बिहार का जरूर लिख के बताइए कि लिंगानुपात कितना है। नेक्स्ट है कि विवाह को बच्चों के प्रजनन एवं रख रखाव हेतु एक समझौता कहा गया किसके द्वारा? तो मेलिनोवस्की जी के द्वारा कहा गया गया है। नेक्स्ट है कि विवाह शिशु उत्पादन एवं अनुरक्षण हेतु एक अनुबंध है, ये परिभाषा किनके द्वारा दी गई है? तो ये जो परिभाषा है ये मेलिनोवस्की जी के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट है कि विवाह जो है ये बीमार आत्माओं के लिए अस्पताल है, ऐसा कथन किसका है? तो लूथर महोदय का। नेक्स्ट है कि यह किसने कहा है कि विवाह नातेदारी का स्रोत है? तो मेलिनोवस्की जी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विवाह का समाजशास्त्रीय संदर्भ केंद्रित है, किस पर केंद्रित है? तो भूमिकाओं की व्यवस्था पर केंद्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विवाह अति वैयक्तिक प्रकार की व्यक्तिगत संतुष्टि का उपक्रम मात्र नहीं है बल्कि एक सामाजिक क्रियाविधि भी है जिसे सामाजिक दृढ़ता को पोषित करने हेतु रचा गया है। विवाह के संबंध में यह कथन किनके द्वारा दिया गया है? तो मजुमदार एवं मदन जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिता की बहन की पुत्री के साथ विवाह, पिता की बहन की पुत्री के साथ विवाह जो होता है उसको क्या, कौन सा विवाह बोला जाता है? तो पैटर्नल क्रॉस कजिन मैरिज बोला जाता है। ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है देवर विवाह संपन्न होता है जब एक पुरुष विवाह करता है अपने मित्र भाई की विधवा से तो उसको देवर विवाह बोला जाता है। रिपीटेड क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है लेविरेट से आप क्या समझते हैं? तो मित्र पति के भाई तथा उसकी विधवा स्त्री से जो विवाह होता है उसको लेविरेट बोला जाता है। नेक्स्ट है विवाह का किस प्रकार का स्वरूप विश्व में कहीं नहीं पाया जाता है? मतलब जो स्वम एक विवाह ही देखने को मिलेगा, बहुपति बहुपत्नी, लेकिन समूह विवाह के पूरा ग्रुप के साथ विवाह हो जाना है ऐसा अभी नहीं, अभी के समाज में ऐसा नहीं है।
नेक्स्ट है कि विवाह का वह स्वरूप जिसमें एक व्यक्ति कई स्त्रियों के साथ विवाह करता है तो उसको क्या बोला जाता है? तो बहुपत्नी विवाह बोला जाता है। प्रकार से अगर आपको पूछ दे कि बहुपति विवाह का क्या मतलब हुआ, तो मतलब एक स्त्री का एक समय में एक से अधिक पुरुषों के साथ जो विवाह होता है वो बहुपति विवाह का है। और ये जो है ये महाभारत काल में जो द्रौपदी का विवाह था वो इसी का ही उदाहरण था। तो ऐसा भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है कि भारत के जौनसर बावर की खस जनजाति में किस प्रकार का विवाह पद्धति वहाँ पे पाई जाती है, तो वहाँ पे बहुपति विवाह देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट जो सामाजिक संस्था है उसके अंतर्गत आपका धर्म आएगा। तो धर्म से क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं कि धर्म केवल सुनने अथवा मान लेने की चीज़ नहीं है। जब समस्त मन प्राण विश्वास एक हो जाए और हम उसे तब हम उसको क्या कहते हैं, धर्म कहते हैं। यह कथन किसका है? तो स्वामी विवेकानंद जी का ये कथन है। नेक्स्ट है कि धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है, ये किसने कहा है? तो ये टाइलर महोदय ने कहा है कि धर्म क्या है कि आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है। वही दुर्खिम महोदय कहते हैं कि धर्म विश्वासों की एकबद्धता है और इसमें पवित्र वस्तुओं से संबंधित क्रियाएं होती हैं। टाइलर महोदय ने अपनी पुस्तक प्रिमिटिव कल्चर में धर्म की उत्पत्ति का सिद्धांत को आत्मवाद का सिद्धांत दिया था। फ्रेजर महोदय ने अपनी पुस्तक गोल्डन मोह में धर्म की उत्पत्ति का जादू और धर्म के बीच अंतर करते हुए धर्म का सिद्धांत दिया था। एमाइल दुर्खाइम ने अपनी पुस्तक the elementary forms of religious life में धर्म की उत्पत्ति के संदर्भ में सभी विद्यमान के सिद्धांत को निरस्त कर दिया और उन्होंने धर्म का समाजशास्त्रीय सिद्धांत प्रस्तुत किया। उनके अनुसार धर्म जो होता है, प्रत्येक धर्म में साधारण और पवित्र रूप से वस्तुओं का विभाजन होता है। तो क्वेश्चन आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि धर्म अलौकिक शक्ति में विश्वास पर आधारित है जिसमें आत्मावाद और मानववाद दोनों ही सम्मिलित है, ऐसा किसने कहा है? तो हॉबल महोदय ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ईबी टाइलर की दृष्टि में निम्नांकित में से कौन धर्म का सबसे पुराना स्वरूप है? तो सबसे टाइलर महोदय ने जो धर्म का सबसे पुराना स्वरूप माना है वो जीव सत्तावाद को, जीवित सत्तावाद को माना है। टाइलर की पुस्तक का नाम क्या है? प्रिमिटिव कल्चर। इसमें इन्होंने धर्म की उत्पत्ति के संदर्भ में अपने दृष्टिकोण को प्रस्तुत किया है और धर्म का सिद्धांत को वो क्या दिए हैं? आत्मवाद का सिद्धांत के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है और इसी सिद्धांत को जीववाद या जीवित सत्तावाद बोला जाता है। मैक्स मुलर ने जो सिद्धांत दिया है वो प्रकृतिवाद का है, ये चीज़ भी ध्यान में रखिएगा। देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया कि मैक्स मुलर का संबंध किससे है, तो प्रकृतिवाद से है। आत्मवाद का सिद्धांत किसने दिया है, तो टाइलर महोदय ने दिया है। तो आपका जो प्रमुख सामाजिक संस्थाएं था, जितने भी क्वेश्चंस थे आपको कवर करवा दिए गए हैं। आप I hope आप लोगों को आज की क्लास हेल्पफुल लगी होगी। इसी प्रकार से आप लोग चैनल के साथ जुड़े रहिए। आप सभी का मेरे चैनल में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।